हेलो एवरीवन, मैं नीरज शर्मा आप सभी का Job Junction में स्वागत करता हूं। अगर आपका एक ड्रीम है कि आप एक government job पाना चाहते हैं तो ये वीडियो सिर्फ और सिर्फ आपके लिए है। इस वीडियो में हम लोग पता करने वाले हैं कि OSSC में कौन सी वैकेंसी आई हुई है, क्या उसका डिटेल है, कैसे आप उस पोस्ट को अचीव कर सकते हैं, ये सारी जानकारी आपको इस वीडियो में मिलने वाली है। तो वीडियो के अंत तक बने रहिए और अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को भी जरूर प्रेस कीजिए ताकि जब भी हम ऐसे वीडियोस लेकर आए तो आपको उसका नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो चलिए बात करते हैं OSSC में लाए गए नोटिफिकेशन के बारे में। तो जैसा कि स्क्रीन पे दिखाई दे रहा है, OSSC का मतलब है ओडिशा स्टाफ सिलेक्शन कमीशन के द्वारा ये वैकेंसी लाया गया है और पोस्ट का नाम है इन्वेस्टिगेटर, जिसमें अप्लाई करने का जो तरीका है वो ऑनलाइन मोड है, जिसका लिंक आपको इसका ऑफिशियल वेबसाइट पर मिलेगा। साथ ही साथ हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स और कमेंट एरिया पर भी आपको इसका लिंक मिल जाएगा। अब यहाँ पे जो डेट दिया हुआ है आपको ये इंपॉर्टेंट एकदम याद रखे रहना है कि 27 तारीख से ये स्टार्ट हो रहा है। इसका मतलब है 27 सितंबर से स्टार्ट हो रहा है, इसका मतलब कल से ये इसका ऑनलाइन Application स्टार्ट हो रहा है और लास्ट डेट है 26 अक्टूबर 2022। इस पोस्ट में अप्लाई करने के जो बाद इसमें अगर आपका क्वालिफिकेशन अगर हम देखें तो ये आपका नीचे में दिया हुआ है। उससे पहले आप यहाँ पर देखना चाहें तो कौन से कैटेगरी में कितना पोस्ट यहाँ पर दिया गया है ये उन्होंने बहुत अच्छे से बता दिया है। टोटल नंबर ऑफ पोस्ट यहाँ पर 36 है और कैटेगरी वाइज और वुमेन के लिए कितने यहाँ पर पोस्ट रखे गए हैं ये भी इसमें डिटेल दे दिया गया है। अब इसमें हम जो देख रहे थे कि इसमें क्वालिफिकेशन क्या रखा गया है, तो आप नीचे जाते जाएंगे तो यहाँ पे एलिजिबिलिटी दिया गया है कि इनको जो है गुड कैरेक्टर होना चाहिए और साथ ही साथ ओडिया लैंग्वेज, इनके पूरे पढ़ाई में उनके स्कूल एजुकेशन में कोई भी एक सब्जेक्ट जो है आपका ओडिया होना ही चाहिए, ये इसमें कंपलसरी रखा गया है। और एज लिमिट यहाँ पर रखा गया है कि 21 ईयर इसका मिनिमम एज लिमिट है और मैक्सिमम 38 ईयर्स। लेकिन जो अलग-अलग कैटेगरी के जो कैंडिडेट होते हैं उनके लिए इसमें एज रिलैक्सेशन भी दिया गया है जो कि गवर्नमेंट के रूल के अकॉर्डिंग है। अब जो हम देख रहे थे कि इसका एसेंशियल क्वालिफिकेशन क्या है, सो ये यहाँ पर रहा आपका एजुकेशनल क्वालिफिकेशन के must have passed a bachelor's degree in commerce, इसका मतलब कॉमर्स में आपको Graduation कंप्लीट करना है, या arts, science, statistics, mathematics, computer application, physics, economics, applied economics, agriculture economics, sociology. अगर हम देखें तो इसमें ऐसा कोई भी सब्जेक्ट नहीं बचता जिसमें आप अगर Graduation करते हैं तो इसमें अप्लाई नहीं कर सकते। इसका मतलब सभी के सभी इसमें अप्लाई कर सकते हैं। बस एक नोट यहां पर ध्यान दीजिएगा, candidate having bachelor's degree in technology और engineering is नॉट एलिजिबल, इसका मतलब जिन्होंने इंजीनियरिंग किया हुआ है या बीटेक किया हुआ है वो इसमें अप्लाई नहीं कर सकते, ये आप ध्यान रखिएगा। अब इसमें अप्लाई करने का तरीका देख लिया हमने, एजुकेशनल क्वालिफिकेशन देख लिया, एज लिमिट भी देख लिया। अब सवाल यह है कि आप इस पोस्ट को कैसे पा सकते हैं, इसका मतलब सिलेक्शन प्रोसेस क्या है। सो सिलेक्शन प्रोसेस बहुत ही सिंपल सा है, दो स्टेज है इसमें। पहला प्री एग्जाम है, दूसरा मेंस एग्जाम है। प्री के बेस पर आप क्वालिफाई होंगे मेंस के लिए और मेंस के बेस पर यहाँ पर एक मेरिट लिस्ट निकलेगा और मेरिट लिस्ट में अगर आप आ जाते हैं तो आपका सिलेक्शन इस पोस्ट पर कर दिया जाएगा। इनिशियली ये जो पोस्ट होगा आपका टेम्पररी बेसिस पे होगा, इसका मतलब कि एक साल के लिए इसमें आपको रखा जाएगा एज अ टेम्पररी, या इसे हम कह सकते हैं प्रोविजनरी जो पीरियड होता है वहां पर रहेगा। और उस समय आपको जो सैलरी प्रोवाइड होगा वो होगा thirteen thousand five hundred rupees per month. और जैसे ही आपका एक साल कंप्लीट हो जाएगा वैसे ही आप एज अ रेगुलर यहाँ पर एम्प्लॉय बन जाएंगे उड़ीसा गवर्नमेंट के, और जो आपका सैलरी होगा वो फिर से उसे चेक किया जाएगा और जो आपका सैलरी होगा वो गवर्नमेंट के रूल के अकॉर्डिंग जो वहाँ की गवर्नमेंट जो देती है वही सैलरी आपको प्रोवाइड करेगी, सेम उसी लेवल पे जैसे वो अपने सारे एम्प्लॉयज़ को देता है वैसे ही आपको मिलेगा। तो बिल्कुल देखिए इसे, ये एक रेगुलर पोस्ट है तो इसे ध्यान दीजिए और अगर आप एलिजिबल है तो इसे जरूर अप्लाई कीजिए, मिस मत कीजिए। और ऐसे इंफॉर्मेटिव वीडियोस को पाने के लिए साथ ही साथ हमारे चैनल को फॉलो भी करते रहिए और अगर आप चाहते हैं कि आपसे कोई भी इंफॉर्मेशन मिस ना हो तो हमारे टेलीग्राम चैनल को भी फॉलो कीजिए, same name with same logo. Thank you.